हिंदू पंचांग के अनुसार मोहिनी एकादशी इस साल 19 मई को मनाई जाएगी। इस दिन भगवान विष्णु ने असुरों का सर्वनाश के लिए मोहिनी रूप धारण किया था। एकादशी का व्रत रखने से भगवान विष्णु की विशेष कृपा बनी रहती है। इसके साथ ही कुछ उपायों को भी करना चाहिए जो जीवन से कष्ट दूर कर सके। ज्योतिष के अनुसार मोहिनी एकादशी व्रत वाले दिन विष्णु भगवान को गाय के दूध से बनी खीर का जरूर भोग लगाएं। ऐसा करने से धन की प्राप्ति होती है। धार्मिक मान्यताओं के अनुसार मोहिनी एकादशी वाले दिन शाम के समय में तुलसी के पौधे के समक्ष देसी घी के दीपक को जलाएं। ऐसा करने से दुख दूर रहते हैं। मोहिनी एकादशी वाले दिन राहगीरों को जल पिलाना चाहिए, इससे विशेष लाभ मिलता है। इसके साथ ही आप जरूरतमंदों को कपड़े और जूते चप्पल भी दान कर सकते हैं, इससे मां लक्ष्मी प्रसन्न होती है। अगर आप मोहिनी एकादशी वाले दिन इन उपायों को करते हैं तो आपके जीवन से कष्ट दूर और खुशियों का आगमन होता है।